दोस्तों, इतिहास से हम और आप सब वाकिफ है कि गणेश जी का सिर क्यों और किसने काटा था। माता पार्वती स्नान करने गई थी, पहरेदारी के लिए गणेश जी को रखा था। इतने में भगवान शंकर आए, अंदर जाने की जिद की, गणेश जी ने रोक लिया और भोलेनाथ को गुस्सा आया तो गणेश जी का सिर काट दिया। बाद में गणेश जी को जीवित करने के लिए उन्हें हाथी का सिर लगाया गया। ये कहानी हमें पता है, लेकिन क्या आपको ये पता है कि बाद में गणेश जी के असली सिर, मानव सिर का क्या हुआ? क्या वो आज भी धरती पर मौजूद है? कहानी का यही हिस्सा आज आपको बताएंगे। तो दोस्तों, बात कुछ यूं है कि गणेश जी को नया सिर लगाने के बाद भगवान शिव ने उनके असली मानव सिर को एक गुफा में सुरक्षित रखवा दिया था। अब शायद आपके दिमाग में ये सवाल उठ रहा हो कि क्या वो गुफा आज भी मौजूद है? जी हाँ, आज भी वो गुफा मौजूद है। उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में गंगोली घाट से 14 किलोमीटर दूर है पाताल भुवनेश्वर गुफा, जहां पर भगवान शिव ने गणेश जी के सिर को रखा था। इस गुफा में गणेश जी की जो मूर्ति है उसे आदि गणेश के नाम से पहचाना जाता है। यहाँ पर गणेश जी का सिर पत्थर रूपी मौजूद है, जिसके ठीक ऊपर 108 पंखुड़ियों वाला ब्रह्म कमल रूपी एक चट्टान है। इसी में से होते हुए पानी निरंतर नीचे वाली पत्थर की शिला पर पड़ता है, जिसे गणेश जी का सिर बताया जाता है। कहा जाता है कि कलयुग में ये गुफा आदि शंकराचार्य ने खोजी थी। मान्यता है कि इस गुफा में रखे गणेश जी के सिर की रक्षा भगवान शिव खुद करते हैं। तो बस यही थी आज की छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो। अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। हम मिलेंगे आपको अगले वीडियो में किसी नए किस्से के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।